दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग दो पॉइंट पे बात करेंगे। पहला कि जो सीटेट का तो अब यहाँ पर आपको फाइनल रिजल्ट और जो आपकी फाइनल आंसर की है ये दोनों ही आ गई है, है ना। तो अब यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट और मार्कशीट कब आएगा। और दूसरा चीज़ कि इस बार अगर आप देखिएगा तो जितने बच्चे जिस एवज में बैठे, जितने परसेंटेज में बैठे, उस परसेंटेज में रिजल्ट नहीं रहा, है ना। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आने वाले समय में अगर आप दोबारा एग्ज़ाम देना चाहते हैं या जो बच्चे इस बार एग्ज़ाम दिए हैं तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये दोनों ही पॉइंट पे हम लोग बात करेंगे। तो पहला तो हम बात कर लेते हैं कि सर्टिफिकेट और ये कब मिलेगा। नॉर्मली देखिए, जब भी हमारा रिजल्ट निकलता है उसके 20 से 25 दिन के बाद डिजी लॉकर में आपका आ जाता है। डिजी लॉकर बहुत सिंपल है, आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद रजिस्टर कर सकते हैं, मोबाइल नंबर आधार कार्ड से हो जाता है वो। फिर उसके बाद उसमें आप आ जाएगा, आप उसमें जैसे ही उसमें रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आ गया होगा तो आ जाएगा। 15 से 20 दिन 25 दिन तक है। सीटेट इस बार बहुत जल्दी जल्दी चीज़ें कर रहा है और 10 मार्च तक का टारगेट था CTET result तक का, तो थोड़ा पहले ही आ गया। और तो हो सकता है कि 15 दिन में वो भी निकाल दे, लेकिन 20 से 25 दिन मोटा मोटी का टारगेट रहता है कि डिजी लॉकर में वो सर्टिफिकेट दे देंगे, ठीक है। अब रही बात कि इस बार जो रिजल्ट परसेंटेज है वो अगर आप देखिएगा तो वो लगभग 23% है, ठीक है। और पिछले साल रिजल्ट परसेंटेज ज़्यादा था, 27% के करीब था। रिजल्ट परसेंटेज क्यों कम हुआ? क्योंकि ये कोई मान लीजिए मेरिट वाले तो है नहीं, सबका अपना अपना है, तो क्यों कम हुआ? बहुत सारे इसके रीज़न हैं। पहला तो यहाँ पर जो मैं जो मैंने बहुत क्लोजली देखा है, बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिनका नॉट अटेम्प्टेड कर दिया गया है। और अब देखिए, एक दो बच्चे का होता तो मैं बोल सकता था कि बच्चे की गलती है, लेकिन इतने बच्चों का नॉट अटेम्प्टेड कर दिया गया है। और इसका रीज़न जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि अभी तक कोई क्लैरिफिकेशन तो मुझे भी नहीं मिला, मैंने भी बार बार ईमेल किया था और उस वजह से उसका मार्क्स भी नहीं मिला। दो रीज़न हो सकता है। एक तो एक तो सबसे पहला रीज़न कि मान लीजिए कि बच्चे ने गलती की होगी, लेकिन इसलिए नहीं मान सकते कि उसमें बहुत सारे बच्चों का आ रहा है। तो जब बच्चों ने सबमिट किया, स्टूडेंट्स ने जब सबमिट किया, उसके बाद डेटा जो पूरी तरीके से वहाँ पे गया है ना, सबमिट करने के बाद जो सी टी सी एस करवा रही थी, तो जो सीटेट के पास डेटा गया उसमें वो मिसिंग होगा, है ना। तो वो चाहे जो भी हो, कई बार होता है टेक्निकल इश्यूज़ के कारण आप कुछ फॉर्म फिल करते हैं उसमें वो कोई डेटा नहीं जाता है, बोला अरे वो गया है नहीं। व्हाट्सअप सब भी कई बात होता है, हैंग कर रहा है मोबाइल, कुछ हो रहा है, मैसेज भेजे या टेलीग्राम में तो मेरा इधर भी हुआ है, भेजे और गया ही नहीं, सेंड पे क्लिक किया गया ही नहीं। तो हो सकता है कि वो डेटा ना गया हो, या जो भी टेक्निकल इशू हो जिसको कि सीटेट वापस रिकवर नहीं कर पाया, तो वो एक चीज़ है। दूसरा चीज़ दोस्तों, सीटेट का एग्ज़ाम का लेवल ठीक था। मतलब कई बार क्या होता है कि हम लोग बहुत अंडरस्टिमेट कर लेते हैं एग्ज़ाम को, हमें लगता है कि अरे ये तो ऐसा ही हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं था। एग्ज़ाम ठीक था, मैं ये नहीं बोलूँगा कि बहुत हार्ड था या बहुत कॉम्प्लेक्स था, ऐसा नहीं, लेकिन लेवल ठीक था।
तो पहले के सीटेट में और अब के सीटेट में थोड़ा फ़र्क यही है कि पहले आप कम पढ़ के भी या नॉर्मल पढ़ के भी कर सकते थे, और अभी ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना है, अभी आपको इंटेलेक्चुअल तरीके से पढ़ना है। तो कुछ लोगों ने उसमें भी गलतियां की हैं, है ना। जैसे ईवीएस की एनसीईआरटी, जो मुझे लगा कि एनसीईआरटी से कुछ दिन क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे, तो वहाँ पर कुछ बच्चों ने वहाँ पर भी मात खाई है। आप लोग भी अपने कमेंट में फीडबैक ज़रूर बताइएगा। उसी तरह से अगर आप देखिएगा, कई बच्चों का जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन में बच्चों ने जानबूझ के जल्दबाजी में गलतियाँ कर दी। बहुत बच्चों का कंप्यूटर के कारण प्रॉब्लम हो गया, बहुत बच्चों का वहाँ पे माइंडसेट कंप्यूटर नहीं चलाए थे या हैंग हो गया था या उनको खुद बहुत आइडिया नहीं था, ऐसे बहुत सारी चीज़ें थी। तो देखिए, जब ज़्यादा बच्चे फॉर्म भरते हैं तो हर चीज़ का रेशियो होता है। तो मेरा आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि आने वाले समय में आप लोग की यूपी टेट होगी, सुपर टेट होगी, है ना, डी ट्रिपल एस भी होगी, और स्टेट टेट्स लगभग सारे स्टेट में अब धीरे धीरे आएंगी। 2030 एक जॉब का है आ, साल है, तो वो सब जब जैसे ही आप लोग के आ, आ, सामने आएगा तो उनमें इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना है कि जो सीटेट का आने वाला समय है उसमें ये अगला सीटेट भी आने वाला है या बाकी जो भी एग्ज़ाम आने वाले हैं उसमें हम ये ध्यान रखें कि इस बार जो हमने मिस्टेक की है, मैं सारे स्टूडेंट को बोलना चाहता हूँ, आपने पास किया हो या फेल किया हो, जो भी क्वेश्चन गलत हुए हैं, फाइनल आंसर की तो अब आपके सामने है, जो भी क्वेश्चन गलत हुए हैं वो क्यों गलत हुए हैं, और यह सोचिए कि उस टाइम पर आपके माइंड में क्या चल रहा था। टेक्निकल इश्यूज आपके हाथ में नहीं है, लेकिन आप उसमें क्या कर सकते हैं, इसको ज़रूर हमको इम्प्रूव करना है और हमको आगे जाना है। कंपटीशन बढ़ रहा है तो उसमें सस्टेन करना, देखिए थोड़ा एक सेकंड अपने लिए निकाल कर ज़रूर सोचिएगा कि जो भी रिजल्ट आया है मेरा, उसको हम क्या इम्प्रूव कर सकते थे, चाहे पास हो या फेल हो, तो कैसे कर सकते हैं। और अल्टीमेटली सिंपल सी बात है, आपका रिजल्ट होगा तभी आपको आगे अपॉर्चुनिटी मिलेगी या आगे जॉब मिलेगी। और अभी के समय में पढ़ना पड़ेगा ही, क्योंकि बहुत एक पॉइजनस ट्रूथ है कि सीटेट करके लाखों बच्चे बैठे हुए हैं ऑलरेडी। अब आप भी सीटेट कर रहे हैं तो उनमें से जॉब उसी को मिलेगी जो, जैसे केवीएस की थोड़ी वैकेंसी आई, या मान लीजिए कहीं पर इवन प्राइवेट में भी, या देखिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स में कहीं पर भी अगर आप जाते हैं या सरकारी नियोजन में ही जाते हैं, किसी भी जगह जाते हैं, तो आपको वो टैलेंटेड होना पड़ेगा। आप समझ रहे हैं ना। तो अब जो सातों आठ दस लाख लोग बैठे हुए हैं सीटेट करके, उसमें से वही लोग आगे बढ़ेंगे जो खुद के नौकरी पाने को छोड़कर ये सोचेंगे कि मैं इनके कोई स्कूल है, कोई वैकेंसी है, उसमें उनके लिए कैसे फिट बैठ सकता हूँ। क्योंकि केवीएस जैसे है, नवोदय जैसे है, आर्मी पब्लिक स्कूल है, ये उसी को लेगा जो उनके लिए फिट बैठेगा। हम क्या करते हैं, हम सोचते हैं कि हमारी नौकरी कैसे लग जाए।
इसलिए दिक्कत हो जाती है। हमको ये सोचना है कि इनकी रिक्वायरमेंट क्या है, उनके हिसाब से हम अपने आप को कैसे बना सकें। तो कंपटीशन अब बहुत बढ़ रहा है और यहाँ पर हमें निश्चित रूप से उस पर एक जोर शोर लगा के देखना होगा कि जहाँ पे कमी है, जिस प्रकार की चीज़ें गलती हो रही हैं, जो मिस्टेक्स हो रहे हैं, क्योंकि अब तो लगभग एग्ज़ाम धीरे धीरे ऑनलाइन होंगे, तो हमको उसमें कैसे सस्टेन करना है, ये बहुत महत्वपूर्ण। तो मुझे यही रीज़न लगता है कुछ, और कुछ हम लोगों ने मतलब स्टूडेंट्स ने भी उसे अंडर एस्टिमेट किया, कुछ टेक्निकल इश्यूज़ के कारण भी हुआ, और भी बहुत सारी चीज़ें जो एग्ज़ाम के दौरान थी उन सब के कारण ये मार्क्स में आपको कमी देखने को मिला। तो उम्मीद करते हैं आगे का एग्ज़ाम बेटर होगा और आप सभी लोग बेहतरीन ढंग से कार्य करेंगे। Thank you very much, see you in the next video.